आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ खावेंद्र चौहाल आये रुख कर लेते हैं उत्राखंट की खास खबरों की ओर इन दिनों अफगानिस्तान पर तालिबान के कबजे के बाद वहाँ पर रह रहे हैं लोगों में देश को छोड़ने की खोर बच गए है लोगों के जहन में बस यही है कि वो किसी तरह अफगानिस्तान से सकुषल अपने देश वापस लोट सके अफगानिस्तान में फसे हुई लोगों में भारत के भी कई नागरिक हैं जिन में से कुछ उत्तराखंट के भी है जो काबुल में फसे हुए हैं इनली जानकारी के मताबिक राज्ज के 160 से जादा लोग अफगानिस्तान में फसे हुए हैं ये लोग लगातार अपने परिजनों से संपर्ट कर वहां के हालात की जानकारी भी दे रही हैं वही नागरिकों के परिजन सरकार से मांग कर रहे हैं कि सरकार उनके परिवार के सदस्यों को वहां से सकुषल वापस लाए वही इस मामले पर मुख्यमंत्री पुशकरसिक धामी ने कहा है कि अफगानिस्तान में फसे उत्राखन वासियों को वापस लाने के प्रयास किये जा रहे हैं उन्होंने संबंध में विद्रेश मंत्राले से बात कर आवश्यक कारवाही का अरूरोद भी किया है विद्रेश के वावल नॉर्मली था इतना कोई समस्या नहीं थी वहाँ पर कोई डर नहीं था अमपाउंड में जो ड्यूटी होती थी हमारी ठीठा चलती थी उदर पर कोई समेस्या नहीं थी उस वर्त वाबर देखिए हमारे हजारो भारतिये जो हैं हमारे अफगानिस्तान में फसे हैं और उनकी सकुसल सुरक्षित वापसी की मांग उसके समर्तन में आम आज पासपोर्ट कारेले में उफास पर बैठे हैं हमने मानी प्रदान मंत्री जी के नाम मानी विदेश मंत्री के नाम एक ग्यापन पासपोर अधिकारी जी को दिया है जिसमें हमने उत्राखंड के लोगों की सूची भी उपलब कराई है जो हम सूची प्राथ कर सके और हमारी सीधे मांग है कि प्रदान मंत्री जी विदेश मंत्री जी डिप्लोमेटिक चैनल का उपयोग करें या अंतराश्टी जो भी मंच है उसका उपयोग करते भे और हमारे भारतियों की उत्राखन के जो लोग फंसे हैं उनकी सकुसल सुरक्षित वाप्सित लिकारी न्यूक किया जाएं इस दोरान कॉंग्रेंस नेता प्रसाद नैथानी ने बीजेपी सरकार पर जम कर निशाना साथा मंत्री प्रसाद नैथानी ने पार्टी कार्यकरताओं में जोश भरते हुए कहा कि उन्हें जनता के बीच जाकर बीजेपी सरकार की नाकाम्यावियों का कच्चा छिट्था खोलना है उन्होंने बीजेपी सरकार पर देप्रियाग में बनाई जा रही एन्सीसी अकेडमी को दूसरी जगा शिफ्ट करने का आरूप भी लगाया है रहरिद्वार के रानिपुर मोड स्थित बेस्मेंट रॉयल प्लाजा में देवभूमी शूटिंग अकेडमी का शुबारम्द किया गया जिसमें मुक्य अतिती के तौर पर स्सपी सेंथिल अबुदाई कृष्णदाज एस ने देवभूमी शूटिंग अकेडमी का शुबारम्द किया इस अवसर पर स्पी रेल्वे डॉक्टर मंजुनाथ टीसी और अने लोग भी मौजूद रहे स्सपी ने देवभूमी शूटिंग अकेडमी के प्रवंधक कोच यूगिंद रियादव की प्रशन्सा करते हुए एकेडमी को प्रतिभाशाली बच्चों के लिए सही प्लैटफॉर्म बताया है तस्वीरों में आप देख सकते हैं स्सपी ने शूटिंग अकेडमी का शुबारम्ध किया है उदमशिंग नगर के काशिपूर में एक बार फिर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला जहाँ पर ट्रक और कार में जोड़दार भेढंत हो गई वहीं इस भेढंत में CPU में तैनाद दरोगा की दर्दनाक मौत हो गई CPU काशिपूर में तैनाद पवन भारदुआज का शौव इस हाथसे के बाद कई घंटों तक कार में फसा रहा बाद में क्रेन और कटर की मदद से कार के अगले हिस्से को काट कर शौ को बाहर निकाला गया वहीं पुलिस ने शौ को पोस्मार्टन के लिए भेज दिया है तो ट्रक और कार में जूरदार भेड़न दोई जिसके बाद दरूगा की दर्दनात मौत हो गई तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं उधम सिंग नगर का ये पूरा मामला जहां पर दरूगा की दर्दनात मौत हो गई लगातार देव गुबी में इस तरीके के तेज रफतार से होने वाले मामले देखी गए हैं जरादून में आप पार्टी के नेता और उत्राखणवे मुखे मंतरी पद के उम्मीदवार करनल कोठियाल ने प्रेसवारता की है वहीं पत्रकारों से बादचीत करते हुए करनल कोठियाल ने हरीश रावत और बीजेपी दोनों पार्टियों से सवाल पूछा करनल कोठियाल ने कहा कि इनको हिंदूओं से तकलीफ है या आध्यात्मिक राजधानी से तकलीफ है वहीं कोठियाल ने हरीश रावत के बयान पर तंज कस्ते हुए कहा कि देवबुमी उत्तरा खंट को आध्यात्मिक राजधानी बनाएंगे जिसको लेकर जनता हमारा समर्थन कर रही है, हरी श्रावत और बीजेपी नेताओं को क्यों तकलिफ हो रही है करनल कोठियाल ने आगे कहा है कि उनके पास पूरे तथ्य मौजूद है वही उन्होंने दोनों दलों को खुले मंच पर बहस की चुनौती भी थिया और कहा है कि मैं एक साधारण आदमी हूँ, सरकार में आप लोग रही है, फिर क्यों युगाओं को रूजगार नहीं दिया क्या तो आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री पर्द के उम्मीदवार करनल कोठियाल ने प्रेस्वारता करते हुए हरी श्रावत और मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी दोनों ही पार्टी के नेताओं पर ये आरोप लगाए है हरिद्वार में भारते शिंता पार्टी के राश्ट्रिय अध्यक्षर जेपी नड़ा हरिद्वार पहुँच रहे है जेपी नड़ा का हरिद्वार में दो दिवस्य कारिकरम है जिसको लिकर पार्टी ने पूरी तयारी कर ली है राश्ट्रिय अध्यक्षर 2022 के आने वाले विधानसवा चुनाओं को लेकर सरकार और संगठन से बाच्चीप करेंगे मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी सहित पूरी कैबिनेट हरिद्वार में दो दिन मौझूद रहेगी पहले दिन जेपी नड़ा मुख्यमंत्री और कैबिनेट में शामिल मंत्रियों से बाच्चीप करेंगे दूसरे दिन विधायक सांसद और प्रदेश में जिले के पदाधिकारियों से मुलाकात करेंगे वही राश्ट्य अध्यक्ष जेपी नड़ा के स्वागत को लेकर पार्टी ने जोर शोर से तैयारियां शुरू कर दी है ट्रंचिंग ग्राउंड की भूमी के नाम पर अवैध खरन के खेल को लेकर आमादी पार्टी की तरफ से मोर्चा खोल दिया गया अब हाई कोर्ट पहुँच चुके हैं आमादी पार्टी के प्रदेश उपाद्यक्ष दीपक बाली ने नगर निगम काशिपूर की तरफ से अवैध रूप से खरनन के अनुमती और ट्रंचिंग ग्राउंड के नाम पर खेले गए कागजी खेल के खिलाफ जन हितियाच का दायर की है वही हाई कोट ने इस याचिका को स्विकार करते हुए इस मामले में आगे सुनवाई की तारीख भी तह करती है जिसके बाद नगर निगम और घोटाले के इस पूरे खेल से जुड़े लोगों में हड़कम्प मच गया है तो हाई कोट पहुँच चुका ये पूरा घोटाले का मामला आपको बता दे काशीपुर का ये पूरा मामला है जहां पर अवैद रूप से होते खरन के बीज आम आदमी पार्टी के नेता ने अब जन हितियाच का दायर कर दी है जिसके चलते खरन में लिप्त लोगों के बीच हड़कम्प मच गया है ट्रंचिंग राउंड की भूमी के नाम पर अवैद खरन किया जा रहा था और इस खेल को अब आम आदमी पार्टी के नेता ने इसके खिलाफ मोर्जा कोल दिया है और इसी के साथ आपको बता दें कि घोटाले में जो लोग शामिल बताय जा रहे है उनके बीच अब हड़कम्प की स्थिती है बूरा मामला घोटाले का नजर आता हुआ जो कि अब हाई कोर्ट पहुँच चुका है और जनिह तियाच का दायर कर दी गई है देकि ऐसा है कि मैंने माने मक्मंतरी जी को भी निवेदन किया था कि इसकी SIT दाच होनी चाहिए इसी बीच में आमादी पार्टी के कारिकरतार मेरे द्वारा लगातार इस बुद्धे को उठाया जा रहा था जसके सद्धव में कुछ और लोग इंगरीद बंटी हैं कुछ और लोग माने नियाएले गए थे जनिंग तियाचिका को लेकर जो कलस उन्वाई के दौारान जिसको कलस वीकरत कर लिया गया है और अब अमीद है कि नयाएले से नयाए मिलेगा जब इसकी जाच होगी तो कोई भी नाम जो इसमें लिप्त है वो बचेगा नहीं वो जनता के सामने आएगा अब ये मामला कोट में विचार दीन है नायले में विचार दीन है तो मुझे लगता है कि अब हमें उदा करना चाहिए और विधिक रूप से जो कारे है वो आगे बढ़ रहा है बढ़ना चाहिए लेकिन अभी तो मैं सिर्फ ये कहूंगा कि महापोर को नैतिक्ता के आदार पर इस्तिफा दे देना चाहिए बढ़ती महंगाई को लेकर सरकार के खिलाफ लगातार विपक्षी पार्टी विरूद प्रदर्शन कर रही है वहीं लालकुआ के बिंदू खता में भी कॉंग्रेस कारिकर्ताओं ने बढ़ती महंगाई के विरूद में केंदर सरकार और प्रधान मंतरी के खिलाफ विरूद प्रदर्शन किया वहीं केंदर सरकार और प्रधानमंत्री का पुतला भी जलाय गया इसको दोरान कॉंग्रेस कारिकर्ताओं ने जमकर नारेबाजी करते हुए कहा कि देश में लगातार बढ़ रही महंगाई से आमादमी तरस्त है बावजूद इसके सरकार महंगाई कम करने को लेकर कोई प्रयास नहीं कर रही है बिंदुखत्ता कॉंग्रेस ब्लॉक अध्यक्ष्य प्रमोद कालूनी के नितरत्व में दर्जनों कॉंग्रेसी कारिकर्ता बिंदुखत्ता के शहीद समारक तिराहे पर एखटा हुए जहां उन्होंने केंदर सरकार और प्रधान मंतरी मोदी के खिलाफ नारे लटा कर प्रदर्शन किया है तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं लालकुआ के बिंदुखत्ता का पूरा मामला जहां पर कॉंग्रेस कारिकर्ताओं ने बढ़ती महंगाई को लेकर सरकार और प्रधान मंतरी मोदी के खिलाफ ये विरोध प्रदर्शन किया विरोध प्रदर्शन के साथ ही यहां पर प्रधान मंतरी मोदी का पुतला भी जलाया गया आपको बढ़ता दें कि बढ़ती महंगाई को लेकर ये विपक्ष का पूरा हंगामा यहां पर उन्होंने बीजेपी सरकार पर सीधे सीधे आरोफ लगाया उन्होंने कहा कि महंगाई को कम करने का किसी भी तरह का सरकार के ओर से कोई प्रयास नहीं किया जा रहा है और इस बढ़ती महंगाई के चलते आम आदमी की कमा तूट चुके है आम आदमी इस बढ़ती महंगाई के चलते तरस्त है जिसके बाद आज कॉंग्रेस कारेकरता इखटा हुए और उनोंने बिंदू खटा में आपको बता दें कि ये पुतला फुका बढ़ती महंगाई को लेकर ये पूरा विपक्षी पार्टी का विरोध प्रदर्शन था और इन्होंने सीधे आरोप सरकार पर लगाया है इनका कहना है कि सरकार ने अभी तक ऐसा कोई निड़ना नहीं लिया जिसके चलते जो महंगाई है उसको कम किया जा सके आज जो पेपर ने देख रहे हैं आप लोग भारती संता पार्टी की फेंद्र में सरकार है जो जो ऑयल मार्केटिंग कंपणी है बाती सरकार के दीन उसने आज पत्सीस रूपे गैस के सिरिंडर के दाम के रेट बढ़ा दिये गये आप यह देख रहे हैं कि जनवरी माह से इ नियंतर ब्रदी करिया आज उसी के विरोध में याप पर हसपास रागा पुदला जहन किया गया है और जैसा कि हम पहले भी से पहले हम भार्ती जिंदा पाड़ के सरकाल को भाम भी कह चुके हैं कि आपने जो लोगों से जो अच्छे दिन के वाइदे के थे और महेंगाय को न नहीं किया और देश की जो जनता के साथ जो आपने यह जो खेल खेला अगर इस वापने क्या कहते हैं आपने कंट्रोल नहीं किया तो हम इसके लिए आपका विरोध प्रदेशन करते रहेंगे जनता के साथ एक छलावा है और जनता के साथ ही जो चलावा भाजपा सरकार कर रही है उसका आने वाले समय में जनता इसका उसको जवाब देगी और केंदर सरकार से पिर कहना चाहते है भाजपा सरकार से जो आपने गैस के दाम बढ़ा है इसको आपको तुरंत कम करना चाहिए जब केंदर में हमारी यूपीय सरकार हुआ करती थी तब आपकी दो अभीनेत्रियां जो आज सांसद बनी बैठ तुई हैं वो हमारे माने प्रधानमति मनमोहन सिंग जी के लिए चूडियां बेजा करती थी आज कहा है उनकी वो चूडियां आज उमोधी जी को क्यों नहीं दे रही है महंगाई के समय में चूडियां और उनकी अभीनेत्री जो लोगों दिखाने के लिए अभीनेत्री के रूप में गैस स्लेंडर लेकर के सर पर घूमा करती है आज उन्हें जंता की महंगाई दिखाई नहीं दे लिए चले बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं अग सभावना देवस प्रतिग्या ली गई जिला कार्यालय में जिलादिकारी धीरच सिंग गर्बयाल ने मंडला युक्त कार्यालय में मुख्य प्रशासनिक अधिकार हरीशलाल वर्मा कार्मिकों को सभावना देवस प्रतिग्या दिलाई वहीं कार्मिकों की तरस से प्रतिग् प्रतिग्या सवहारों कारिकरम का अयोजन किया गया जहां पर तमाम लोगों ने प्रतिग्या ल कि वो देश की एकता और सथ भावना के लिए कारे करेंगे तस्वीर है आपके टीवी स्कीन पर जहां जर्म देवस फ़ीर ही पुष्यान और सद्भावना के लिए सभी काम करेंगी। महिलाओं ने उनको राखी बांदी और उनके उज्ज्वल भविश्य की कामना की के। रक्षा बंधन का त्योहार जो नजदी कारा है उसको लेकर ये पूरा कारिकरम रखा गया था और इस बीच महिलाओं ने बड़ी संख्या में ये कारिकरम में पहुंची। और मुख्य मंत्री पुषकर सिंग धामी जो की उधम सिंग नगर के दोदिवस्य दोरे पर थे वहाँ पर जब पुषकर सिंग धामी पहुंचे तो रक्षा बंधन मिलन समारों का ये जो पूरा कारिकरम था जो आयोजन किया गया था वहाँ पर एक बड़ी संख्या में महि पहुंची और महिलाओं ने एक-एक करके मुख्य मंत्री पुषकर सिंग धामी के हाथ पर उनकी कलाई पर राखी बांदी और कलाई बांते हुए महिलाओं ने कहा कि आपके उज्वल भविश्य की वो काम ना करती है तो उधम सिंग नगर पहुंचे थे पूर मुख्य मंत् ये पूरा आयुजन था जहां पर पुषकर सिंग धामी पहुंचे थे और उन्होंने महिलाओं को अपनी सभी बहनों का नाम देते हुए उनको वहां पर आमंत्रित किया जिसके बाद महिलाओं पहुंची और उन्होंने मुख्य मंत्री पुषकर सिंग धामी के कलाई पर र पाकी बांदी और उनके उच्छल भविशी की कामना की है। को बढ़ा ही दे रहा हूं और साथी साथ उनकी जो रक्षा रक्षा सुत्र जो उन्होंने मेरे हाथ में बादा है तो निस्चित रूप से मुझे और सक्ति देगा और उर्जा और उत्सा का संचार करेगा मेरे अंदर कि मैं और अच्छे तरीके से काम करता हूं उन बहनों की बिलासाओं और आकांचा को पूरा कर पाओं जो मेरे से रखती है क्या कहिंके बहनों को सवगात भी दे रहे हैं बसों में फेरी की आत्रा हमें साथ होती होगा उसको अमने बसों में यात्रा उनकी इस पार भी निसुल्क रहेगी और साती साथ हमने आगन बाड़ी कारी करत अगली कवर रुद्रपूर से है जहां एनेच चोहतर किछा रोड पर दूदिया मंदिर के पास शमसान घाट से मेडिसिटी अस्पताल से लेकर पानी चौक तक की सड़क की हालत खसता हाल है जिसको लेकर NHAI के अधिकारियों ने विधायक राजकुमार ठुकराल और मेयर रामपाल सिंग की मौझूदगी में इस्थलियन इरिक्षन कर इसका जायजा लिया अधिकारियों ने सड़क को जल्द दुरुस्त करने का आश्वासन दिया है बता दें कि इस सड़क का निर्माड लंबे समय से अधर में लटका हुआ है जिसके चलते लोगों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है इस मामले को लेकर बुद्धवार को दर्जनों लोगों ने विधायक राजकुमार ठुकराल के नितरत में ननेताल रोड स्थित एनेच के कारयाला में पहुँचकर पदर्शन करते हुए परियुजना निदेशक योगेंद्री शर्मा का घेराव भी किया था विरोध के बाद गुरुआर को एनेचाई के अधिकारियों ने विधायक राजकुमार ठुकराल और मेर रामपाल सिंग की मौझूदगी में मौके पर पहुँचकर सड़क का जायजा लिया तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से सड़के जो तूटी हुई है खस्ता हाल है पानी भर जाता है इसको लेकर विधायक ने आज इस्तलिये रिक्षण किया है इससे पहले विधायक के दफ्तर के बार लोगों ने प्रदर्शन भी किया था और विधायक से मांग की गई थी कि एगवाय निरिक्षण कर ले तो विधायक ने तूटी पडी सड़क का निरिक्षण किया जिसके बाद उन्होंने जल्द निर्माड का आश्वासन दिया है आपको बता दें कि बीते एक लंबे समय से यह पूरा जो निर्माड का रहे था धर में लिटक गया थ जिसके बाद इस से चलते जो सड़क जो खस्ता हाल थी उसके चलते वहां जो लोग आने जाने वाले थे जो रहवासी थे आसपास के इलाखों के उनको काफी देखकतों का सामना करना पट रहा था जिसके बाद उन्होंने विधायक से कहा इस बात को लेकर जिसके बाद खायक ने इसका संग्यान लिया और अब जाकर इसका निरिक्षट करने के बाद उन्होंने जरूरी दिशा निर्देश दिये हैं। पर एक पौधार उपड का कारिक्रम आयुजद किया गया। जिसमें पूर्ब मुख्यमंत्री त्रिवेन सिंग रावत ने पहुंचकर पौधार उपड किया। रुड़की में गंगनेहर किनारे से सोलानी पार्क है जहां पर पूर्ब मुख्यमंत्री त्रिवेन सिंग रावत पहुंचे और उन्होंने पौधार उपड किया है। तो हरेला परवत 10,000 पौधे लगाने का लक्ष भी बनाया है। अधिसंग के पौधे बरगत के पौधे हैं और पीपल के पौधे हैं। दो ब्रक्षों पर हमने विशेश फूकस किया है। हमने इस बार यह लक्ष रखा था हरेला पर कि एक लाख पौधे हम राज्य में बटर पीपल के लगाई है। दिल्दे के मुख्यमंत्री परण चला है। उत्राखंट के मुख्यमंत्री पुष्कर सिक धामी ने बुद्धवार को प्रदेश की आत्म निर्भर नारी शक्ती से वर्चौल संबाद किया है। मुख्यमंत्री ने उत्रकाशी के विकास खंड चिन्याली सौड मली गाउं की अपड़ना स्वयम साहता समू की अध्यक्षा रीना रमूला से वर्चौल बाची प्रूरान यमनोत्री विधायक केदार सिंग रावत भी मौके पर मौझूद रहे। ब्लॉक सभागार चिन्याली सौड में आयोजित कारिकरम में अपड़ना स्वयम साहता समू की अध्यक्षा रीना रमूला की तरफ से मुख्यमंत्री को कारें के बारे में अवगत कराया। उन्होंने बताया कि NRLM के तहत हमारे समूल LED लाइट बनाने का प्रसिक्षण भी लिया है। आयोजिकार न्यूजवल्ड इंडिया के साथ।